बीएससी प्रथम वर्ष वाले विद्यार्थियों का पुनः स्वागत है। हम शैवालों के आर्थिक महत्व के संदर्भ में अभी तक हम दो वीडियो आपके साथ शेयर कर चुके हैं और ये तीसरा वीडियो है। हम इसके औद्योगिक उपयोग के बारे में आज बात करेंगे। दरअसल मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि इस टॉपिक में से प्रश्न अवश्य बनता है, चाहे वो अभी बीएससी में बने या फिर बाद में जो कंपटीशन जो क्लासेस होती हैं, प्रतियोगी परीक्षाएँ होती हैं, तब भी इसकी आवश्यकता होती है, तब भी यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बड़े मात्रा में बनते हैं। तो इस टॉपिक्स को बड़े गंभीरता से आपको पढ़ना होगा और इसके औद्योगिक उपयोग के बारे में हम आज बात करेंगे कि अगर एगार सबसे इम्पोर्टेंट एक जेल होता है अगर एगार, ये restriction frag agro agro gel electrophoresis में ये काम आता है। कई प्रायोगिक जो कार्य होते हैं, टिश्यू कल्चर में ये बहुत बड़ी भूमिका इसकी होती है अगर एगार की। इसके अलावा कई प्रकार के खाद्य पदार्थ भी इससे बनते हैं और प्रसाधन सामग्रियाँ, औषधियाँ भी इससे प्राप्त होती हैं। तो अगर एगार है ये जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया और जिगार्टिना नामक शैवालों से प्राप्त होता है। खास तौर पे जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया आपको याद रखना है, इसका उपयोग मैंने आपको बता दिया है। इसी प्रकार एल्जिन एल्जिनेट नाम का जो रसायन है ये भूरी शैवाल जैसे लेमिनेरिया, एस्कोफिल्लम, लेसोनिया, माइक्रोसिस्टिस से इनकी प्राथमिक भित्तियों और मध्य पट्टिकाओं से एल्जिनेट प्राप्त किया जाता है। और एल्जिनेट नॉन टॉक्सिक होते हैं और अत्यधिक गाढ़े विस्कस होते हैं। ये जेल, ये भी जेली के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। इनका भी जो सौंदर्य प्रसाधन है, कपड़ों की छपाई के लिए है, रबड़ उद्योग है आपके, और पनीर बनाने में, आइसक्रीम बनाने में, पॉलिश इत्यादि बनाने में एल्जिनेट का उपयोग किया जाता है। अगला है कैरागिनिन रसायन। ये लाल शैवाल कॉन्ड्रस क्रिस्पस से मिलता है। इसे आयरिश मांस भी कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा, इसे आयरिश मांस भी कहते हैं। और उससे तथा कुछ मात्रा में जिगार्टिन की जातियों से ये प्राप्त होता है। और इसका उपयोग जो आपके मदिरा निर्माण है, कपड़ा उद्योग है, औषधि उद्योग है, उनमें कैरागिनिन का उपयोग किया जाता है। अगला है आयोडीन। ये भूरी शैवालों जैसे लेमिनेरिया, एक्नोलिया और फ्यूकस की जातियों से प्राप्त होता है। इसका आप अच्छी तरह से उपयोग जानते हैं। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, तो नमक जो है उसमें आयोडीन की मात्रा मिलाई जाती है। औषधियों में इसका प्रयोग होता है, प्रयोगशालाओं में इसका प्रयोग होता है। आयोडीन का जो आपकी सर्जरी है उसमें भी बहुत बड़ा रोल होता है। अगला है डायटोमाइट। डायटम्स या उसके वृहद जमाव, डायटो मैसियम जो आपके डायटीमी मृदा है का उद्योग में उद्योग में पर्याप्त रूप से इसका उपयोग होता है। ये फिल्ट्रेशन विधियों में, शक्कर शोधन उपयोग में, जो ब्रेवरेज हैं, मध्यकरण उद्योगों में डायटोमाइट का उपयोग किया जाता है। डायटोमाइट जो आपके नाइट्रोग्लिसरीन के अवशोषक के रूप में भी काम में लिया जाता है। सौंदर्य प्रसाधन आपको पता ही है, कीटोफोरा, एंटेरोमार्फा, एक्टोकार्पस आदि से जिलेटिन प्राप्त होता है। इसका उपयोग सौंदर्य प्रसाधन, क्रीम, शैम्पू, बूट पॉलिश आदि बनाने में किया जाता है।
यदि हम बात करें इसके प्रायोगिक कृषि क्षेत्रों के बारे में पहले बात कर लें हम इसके, उसके बाद हम इसके प्रायोगिक उपयोग पढ़ेंगे और इसके फिर नुकसान जो जो है उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। कृषि क्षेत्र में नाइट्रोजनी स्थिरीकरण ये बहुत महत्वपूर्ण है। नीलहरित शैवाल एनाबिना नॉस्टॉक है, ये नाइट्रोजनी जो फिक्सेशन है उसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। अन्य जो जो शैवाल है उनमें साइटोनीमा भी है, ऑसिलोरा ऑसिलोरा ओलोसीरा फर्टिसि फर्टिलिसीमा भी है। तो ये आपको नाम ज़रूर लिख लेने हैं और याद करने हैं। मृदा सुधार में उच्च पीएच जैसे वाली लवणीय भूमि जिसे ऊसर मृदा भी कहते हैं, उसमें यदि हम एनाबिना नॉस्टोक और साइटोनीमा जैसे शैवालों को उगाएँ तो उसे कृषि योग्य, उस भूमि को कृषि योग्य बनाया जा सकता है। अम्लता को भी ये कम करता है और क्षारीयता को भी ये कम करता है। इससे भूमि में कार्बनिक मात्रा, पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। साथ ही साथ शैवाल मृदा अपरदन को रोकने में भी मदद करते हैं। जल शोधन के संदर्भ में मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया है डिटेल में। अंतरिक्ष उड़ान में क्लोरेला और सिन सिन सिनकोकस नाम का पौधा है, इसका उपयोग किया जाता है। वाहित मल के अपादान यानी उसके उपचार में भी, सीवेज डिस्पोजल में मैंने आपको पिछले वीडियो में काफ़ी कुछ बताया है। युगलिना, क्लोरेला, सेंडेस्मस आदि जो शैवाल है उनकी मदद से हम वाहित मल का निस्तारण भी करते हैं। अब हम बात करते हैं इसके प्रायोगिक उपयोगों के बारे में। तो मैंने आपको बताया शैवालें प्रायोगिक पदार्थ के रूप में काफ़ी उपयोग होती हैं। कई एक कोशिकीय शैवालों को कोशिका विज्ञान, अनुवांशिकी, पारिस्थितिकी तथा कार्य की अध्ययनों के लिए विशेष रूप से उपयुक्त पाया गया है। क्योंकि शैवाल एक कोशिकीय जीव है तथा कोशिकीय अध्ययनों में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और चूँकि शैवालों का परिस्थिति पर, वातावरण पर बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है, इसलिए इसे पारिस्थितिकीय अध्ययनों के लिए भी उपयोग किया जाता है। जैसे आपके क्लेमाइडोमोनास है, इसका कशाभिकाओं की गति के अध्ययन में प्रयुक्त होता है। युगलिना है, यह विटामिन बी के प्रति संवेदनशील होता है, अतः संवर्धन नमूनों की जांच में प्रयुक्त होता है। क्लोरेला या सेंडेस्मस है, ये कैल्विन चक्र की खोज में इन्हीं शैवालों का उपयोग किया गया था। ये ध्यान रखना है आपको, ये प्रश्न कई बार आ चुका है। क्लोरेला और सेंडेस्मस का उपयोग कैल्विन जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कैल्विन चक्र की खोज में यानी सी थ्री साइकिल की खोज में इसी इन्हीं पादपों का इन्हीं को पादपों को नमूको नमूनों के रूप में लिया था। इसी प्रकार एनासिस्टिस निडुलेंस है, साइनोफाइसी में अनुवांशिक पुनर्योजन के संदर्भ में इसकी इसके उपयोग को खोजा था। कुमार जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में इस शैवाल की भूमिका को काफ़ी यूज़ किया था। अब हम बात करते हैं इसके जो नुकसान है, तो नुकसान में सबसे इम्पॉर्टेंट है जल ब्लूम। कभी-कभी जल स्रोतों में कुछ विशिष्ट शैवालों की संख्या इतनी अधिक हो जाती है कि इनकी मृत्यु से जलाशयों में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और जल दुर्गंधमय हो जाता है। जल में ऑक्सीजन की कमी के कारण जलाशय के अन्य जलीय प्राणियों तथा मछलियों की सांस घुटने से मृत्यु हो जाती है। इसे जल ब्लूम कहते हैं, यानी पानी सड़ जाता है एक तरह से, बिल्कुल उसमें बुलबुले से उठने लग जाते हैं। पौधे, पौधों के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं होती, पौधों के लिए पर्याप्त पोषक पदार्थ नहीं होते, तो वो पौधे ही मर के उसमें ही सड़ने लगते हैं। ऐसी कंडीशन में वो पानी में बहुत बड़े पैमाने पर जीवाणु भी विकसित हो जाते हैं और वो पानी बहुत जहरीला हो जाता है। साइनोफाइसी के सदस्य जैसे माइक्रोसिस्टिस है, क्रूकोकस है, स्पाइरुलिना है, ऑसिलोटेरिया है, नोस्टोक आदि के कारण जलाशयों में जल ब्लूम बनते हैं और जल ब्लूम के कारण काफ़ी नुकसान भी होता है। इसी प्रकार आप बात करें मछलियों की मृत्यु में कुछ शैवाल आविष यानी टॉक्सिक उत्पन्न करते हैं जिससे मछलियों की मृत्यु होती है, जैसे एफेनिजोमिनोन नाम का है और माइक्रोसिस्टिस एरुजिनेसा है, जो आपके इनकी वृद्धि यदि जलाशयों में, झीलों में बढ़ जाए तो ये मछलियों की मृत्यु का कारण बनती है। इसी प्रकार शैवालों के प्रोटीन क्षय से बनने वाले हाइड्रोक्सिल अमीन उत्पाद भी मछलियों के लिए हानिकारक होते हैं और ये भी बहुत नुकसानदायक होते हैं। कई बार शैवाल मछलियों के गिल्स में प्रोपोगेटेड हो जाते हैं, वहाँ उगने लग जाते हैं और गिल्स चौक हो जाते हैं, इससे श्वसन अवरुद्ध हो जाता है, इससे ही मछलियों की मृत्यु हो जाती है। पशुओं की मृत्यु मैंने आपको बताया, यदि माइक्रोसिस्टिस एनाबीना जैसा जल अगर उसमें ज़्यादा मात्रा में उग गया, उग गया है और वो पानी जहरीला हो गया है, ऐसा पानी यदि पशु पी लेते हैं तो वो उनकी मृत्यु का कारण बनता है। इसी प्रकार जहाज़ों में प्रदूषण के, जैसे जहाज़ों के पैंदे पर काफ़ी मात्रा में ये उग जाती है, जिससे जहाज़ों की गति में रुकावट होती है। मनुष्यों की भी मृत्यु होती है, जैसे आपके गोनिएलेक्स कैटेनेला और जिम्नोडियम ब्रेविस, जिम्नोडियम फ्लेवम, ये ऐसे शैवाल हैं यदि मछली के साथ खाने में आ जाएं तो ये इतने जहरीले होते हैं कि व्यक्ति की व्यक्ति की मृत्यु का कारण बनते हैं। इनसे इक्थियो सार्कोडिन नाम का एक शेव वो रसायन निकलता है जो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है इंसानों के लिए। इस प्रकार मैंने शैवालों के लाभदायक और हानिकारक दोनों ही महत्वों पर आपसे इस वीडियो में चर्चा की थी। अगले वीडियो में हम शैवालों के अन्य टॉपिक्स के बारे में चर्चा करेंगे।